तबियत खराब होने पर आप कहा जाते हैं डॉक्टर के पास लेकिन अगर ये डर बैट जाए कि डॉक्टर के पास या फिर नॉमल डूटीन चेकप्स और थेरपीज लेने के लिए भी जब आप क्लिनिक्स में जाएं तो कहीं कोरोना तो हमारे साथ नहीं आ जाएगा तब बहुत सारी ऐसे हॉस्पिटल्स और क्लिनिक्स हैं जो बारीकी से खयाल रख रहे हैं कि आप तक ही कुरोना ना पहुचे चाहे आप किसी थेरपी के लिए जाएं या फिर रूटीन चेकप्स के लिए दो वाइब्स की टीम ने ऐसे ही कुछ क्लिनिक्स पर जाकर ये ध्यान दिया और इन बातों पर गौर परमाया कि आप कितने सेफ हैं कोरोना से और किन किन बातों का ध्यान रखें जब आप अपने रूटीन चेकप्स या डॉक्टर विजट पर जाएं लेकिन क्लिनिक में डॉक्टर्स और पेशेंट्स दोनों को ही ध्यान रखना पड़ रहा है और बहुत सारे क्लिनिक्स और हॉस्पिटल्स पेशेंट्स की सेफटी का ध्यान रख रहे हैं लेकिन as a patient आपको किन बातों का ध्यान रखना है और as a doctor किन बातों का ध्यान रखा जा रहा है ये आपको अब जानने की जरूरत है screening of all the patients and attendants before entering the premises यानि हमेशा thermal check-ups जरूरी है और साथ ही हाथों को sanitize करना भी जरूरी है इसके अलावा social distancing बहुत ज्यादा सरूरी है खास तौर पर से waiting areas भी Try to visit doctor by appointment only किसी भी clinic और hospital में doctors द्वारा PPE kit या mask का इस्तिमाल आनिवारे है खास तौर पर से gloves, face shield is a must for all the hospital and clinic staff Visit of children should be avoided Any visitor who is coughing और shows signs of illness will be asked to kindly leave यानि अगर आपके साथ कोई व्यक्ती है या फिर आप खुद हैं जिने खासी या जुखान या फिर बुखार जैसी लक्षन नजर आ रहे हैं तो doctors उन्हीं तुरंट वापस जाने के लिए या किसी और doctor से अपना इलाज करने की सलहाद दे सकते हैं OPD area should display informative posters about hygiene and protection from COVID-19 साथ ही waiting time को भी कम करना पड़ेगा पहले doctor के पास जाकर waiting बहुत ज्यादा लंबे समय की होती थी लेकिन अब appointment के जरिये इस waiting time को कम किया जा सकता है यानि waiting time को कम करके patients या पर doctors infections को खुद से दूर रख सकते हैं Social distancing and sanitization are the only mantras to save yourselves from COVID-19 लेकिन doctors और clinics किस तरीके से इन सब को follow कर रहे हैं यह हमने खुद doctor से जानने की कोशिश करे मैं दॉक्टर विनूत कौशिक, कौशिक फीजियो क्लिनिक जो हम फरिदाबाद में चला रहे हैं इस clinic में जैसे ही COVID-19 के attack के बाद जो changes हमने लेके आए वो हर clinics में इंडियन एस्टेशन फिजिद्रफी की जितने members हैं सब follow कर रहे हैं इस clinic में क्या रहता है कि patients की hygiene का जैसी patient enter करता है gate पर तुरंत उनका hands को sanitize किया जाता है उनका temperature चेक करने के बाद उनको kevin में consultation देने के बाद जब भी shoes वेगरा normally infection का चांत होता है shoes के थूरू आ सकता है तो shoes को बाहर ही निकलवाए कर अंदर center जो sleepers हैं उनको use करा जाता है उसके बाद patient के treatment के बाद जितना भी हमारा staff है हर patient को treatment करने के बाद अपने हाथ को sanitize करता है जिससे कि patient का safety maintain रहती है इसके लावा patient की safety के लिए जितने भी couches एक बार patient use करता है उसको तुरंत sanitize किया जाता है disinfect किया जाता है हफते में एक बार पूरे clinic को disinfect भी किया जाता है जिससे कि जितना हो सके patients की safety रहे और जिस safety के तुरू patients को यहां आने में कोई डर नहीं लगता है वो safety हम आप सब लोगों के लिए follow कर रहे हैं अपने लिए follow कर रहे हैं बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू ना माइम इस दॉक्टर मिशाल जैन I am here in vital dent working as a senior dental surgeon we in vital dent maintain a high standard of COVID protocol once you enter the dental clinic we definitely check your fever your pulse oxy use pulse oximeter for reading of your oxygen saturation we sanitize your hands and then you only can enter the dental clinic after entering the dental clinic you made to sit on a sterilized chair which and all the procedure on the dental chair are done with all the safety precautions like the doctor is wearing the PPE wearing a double mask and having a face shield even a head cap and with the double gloves so you need not to worry to come to a vital dent for any procedures during this COVID period we use uv chamber for a sterilization and also air purifier with a hipa filter is available in our clinic so for routine checkups or therapies do not go to the clinics do not hurt or hurt just keep a little bit of attention some doctors and clinics you have to keep attention some doctors and clinics you have to keep attention some of you have to keep attention how do we have to tell you in the video how did you feel like this video please tell us in the comment section comment comment and also like like our video and subscribe to our channel the wives girl thanks for watching